यही कहते हैं, राम भी ही कहते हैं, जला राम भी ही कहते हैं, तुका राम भी ही कहते हैं, संत सारे यही कहते हैं, जी सस यही कहते हैं, गुरु नानक देव यही कहते हैं, कि मुक तो हो जाओ यहां से यह दुखाले है या जग में सब दुखिया देख्या काउना सुखिया देख्या हो राजा उदुखिया रंको दुखिया तफसी को दुखदू ना हो यहां दुखी है, कोई सुखी नहीं है, हरिश्चंद्र सत्वादी थे, कितना कष्ट उनके सामने प्रगट हुआ, कथा जानिती होंगे आप, मुरद्ध्वज महाराज, युदिष्टिर महाराज के सामने कितनी आपत्या, भिपत्या आई, जमकि स्वयम कृष्णु के साथ मे हैं, एक मात्र क्योंकि वो भव में हैं संसार में, इसलिए दुख्का तो अनभव उनको भी होगा, भगवान को स्वयम को दुख्का अनभव हुआ, भगवान को शिशुपाल गाली दे रहा है, सो सो गाली, सो गाली, शिशुपाल निकाली, भरी सभा में सुन रहे हैं, सारे एसिया के समराट एकत्रित हैं महायग बड़ा यग होने जा रहा है युदिष्ट महराज करने जा रहे हैं असुमेद यग समास्त सवा लगी हुई है वो सवा के बीच में एक शिश्वपाल बिहार का राजाहा करके और भगवान स्री कृष्ण को गाली देता है सौग आली सौग आली शिश्वपाल निकाली भरी सवा में सुनगे शाम एक और जब मुक से निकली चक्री की ना काम तमाम शिश्वपाल की मा को भचन दिया था कृष्ण बगवान ने माने गड़ड़ा के बिंती करी थी कि मेरे बच्चे जोटसी बोलता है कि मेरा जो बच्चा ये गोदी में लिए फिर रही हूँ शिश्वपाल इसकी मृत्यों का कारण आप हैं हे कृष्ण मैं आपसे भीक मांगते हूं मेरे बच्चे की मृत्यों मत करना कृष्ण जी ने कहा अगर ये ऐसा मालूम ही चल गया जोट्सियों के द्वारा कि मैं इसकी मृत्य हूं तो हे कि देवी कि मैं आपको बच्चन देता हूं जब तक ये तुमारा बेटा मेरे बड़े से बड़े सौ अपराद करेगा कि तब तक में इसको निमारूंगा इस सौ से ऊपर अगर अप्राद करेगा तो मैं इसको छोड़ूँगा नहीं ये इसको समझा देना जब बड़ा हो यही पिछले त्रेता में रावणर कुम्म करण थे यही सत्युग में रिनाक्ष और रिनाकश्युप थे यही बगवान विश्णु के द्वारपाल जय और बिजय थे इनको तो शाप लग गया था ना चत्रकुमारों ने दिया था तीन जन्म राक्षस का लोग ऐसा कह टरके शाप लग गया था बगवान विश्णु के द्वार पर दवारपालों के द्वारपाल थे बरी सभा में सुनगे शाम, तो बगवान का भी ये संसार में अपमान होता है कहीं कहीं, राक्षस लोग अपमान करते हैं, दुष्ट लोग अपमान करते हैं, सीता का हरण करते हैं, ये दुखाल है, इनको भी बड़े-बड़े युदिष्ट्र महाराज हो, अमरीश महाराज हो, बड़े-बड़े धार्मीक, संत, महात्मा, जनकरिशी हो, इनको भी संसार ने नहीं छोड़ा है, जनकरिशी को कितनी गालियां पढ़ी होंगी, जब बारह वर्ष तक अकाल पढ़ा था उनके राज़ में, कि हमारे राज़ का राजा कैसा है, इसके राज़ में हम त्राहिम हाम हो रहे हैं, न जल की बूंद है, न अन बचा है घरों में, तो दैवी प्रकौप है, लेकिन राज़ा के उपर बलेम जाता है, तो दुख तो भोगना पढ़ता है संसार में, इसलिए ये गुर्णानक जी के शब्दों में सही हैं, या जग में सब दुखिया देख्या, काउन सुखिया देख्या हो, राज़ा हो दुखिया, रंक हो दुखिया, तपसी को भी दुख है, सबको दुख व्यापत होता है, दुख खालयम ऐस आश्वतम, ये है परिक्षित, ये संसार दुख का घर है, और ऐस आश्वतम और टे ना ये शरीर पर्मनेंट है, ना वो शरीर पर्मनेंट है, सब की आयू है, प्रत्वी की आयू है, चांद तारे की आयू है, ब्रह्मांड की आयू है, ब्रह्मा की आयू है, ऐस्थिर है, दुख का घर है, मनमना भव मदभक्तो मध्याजी इमाम नमस्कुरू हे अर्जन तु मेरे में मनवाला हो मईयर पित मनो बुद्धी तेरे मन और बुद्धी को मुझे अरपन कर दे हम करते नहीं है अमारे मन और बुद्धी संसार को अरपने इंद्रियत भोगों में अर्पन हैं, इंद्रियत तर्प्ती में हम सदेव तल्लीन रहते हैं, कोई ने मन बुद्धी को अर्पन कर रखा है कोई जगा पर, कोई ने कोई जगा पर, कोई ने कोई जगा पर, कोई ने अरपन कर दिया कि मुझे मिनिश्टर बनना है प्रधानमंत्री बनना है तो जीवन पर उसी चक्कर में पड़ा हुआ है सत्मार्क से हटकर सत्मार्क पर रहना बड़ा मुश्किल है कोई कोई सच्चा माई का पुत्र होता है जो सत्मार्क पर शाषन करता है भारत की दुर्दशा क्यों है ब्रश्टता की कारण ब्रश्टता का जन्म कहां से होता है ब्रश्टता का जन्म होता है शाषन करने वालों की घरों में से संसद से जड़ तो संसद है ब्रश्टता की तो मन फिर ब्रश्ट कर्म करने के लिए कोई सीटों पर एमेले बनना चाहता है कोई एमपी बनना चाहता है कोई कमीशनर बनना चाहता है कोई कलेक्टर बनना चाहता है रिस्वत खाने के लिए देश में बंबलास्ट करवाने के लिए दुनिया को सताने के लिए भूका मारने के लिए जोपड़ पट्टियों में आग लगवाने के लिए किसानों को तर्साने के लिए गरीबों को कुचल डालने के लिए जंता का खून पीने के लिए संसार में बद्वू फैलाने के लिए ऐसे लोग आते हैं उनका मकसद होता है कि हम बद्वू फैलाने में नमबर वन की पोश्ट पर चले जाएं तो हम जम के बदू फेलाएं कोई-कोई माई का लाल होता है जो सत्ता की तरफ कदम बढ़ा के और उस पद पर जाना चाहता है कि नहीं मैं कुछ करना चाहता हूं मैं जनता की सेवा करना चाहता हूं ये सेवा परमात्मा की ही सेवा है मैं देश को सत्की और ले जाना चाहता हूँ मैं किसी को दुख ही देखना नहीं चाहता एक अरब पती अरबों को भरके बैठा है और उसके बिल्डिंग के नीचे 10,000 आदमी, 10,000 उनके बच्चे 20,000 उनके बच्चे ब्रेड को तरस रहे है पाओं में चपल नहीं, चपलों को तरस रहे है नाने को साबुन नहीं, साबुन को तरस रहे है मूतने को मुत्रा ले नहीं, मूत रहे हैं कहीं भी टट्टी कर रहे हैं कहीं भी नालियों पर घरों के आसपास जाड़ियों में सब बद्बू फेली हुई है ये गरीबी का कारण नहीं गरीबी तो बड़ी स्वच्छ होती है गरीबी तो बड़ी सुन्दर होती है गरीब तो कोई है ही नहीं गरीब तो वो ही है जो बुद्धी से हीन है जो ब्रष्टता से युक्त है, जिसने ब्रष्टाचार को घेर लिया है, वो गरीब है, वरना गरीब कोई नहीं है, सब प्रभु के संतान है, प्रभु ने सुन्दर भूमी रहने को दिये, सुन्दर बुद्धी दिये, सफेद पोज पहनने के सफेद पोशाक पहन करके, यदि देश को सफेद नहीं कर सकते, तो काली पोशाक पहन लो, कोई जरूरी है सफेद पोशाक पहनना, संसद ब्रष्टता की जड़ है, और संसद ही सुक आनंद की जड़ भी है, यदि संसद शुद्ध हो, वहां की जीवानों शुद्ध हो, जीवानों ही कहूंगा मैं तो, जीवानों ही हैं, हम सब जीवानों हैं, एक बबल से हैं, एक जर्म से हैं, पिता की सरीर के, और उस पर्म पिता के अंश हैं, तेरे शरीर को तन्मन धन बोलते ते हैं, तन्मन धन सब अर्पन, तन्मन सब अर्पन करता हूं बगवान, ये सब तेरा ही ता हैं, प्रभू, मैं तुझे अर्पन कर देता हूं, लिए करते नहीं हैं, गाते हैं मंदिर में जाके, करते नहीं हैं कुछ भी, ना तनरपन करते हैं ऐसे गाने वाले कभी देखे कभी मंदिर में कुछ थोड़ा सा गंटे वर को कभी संडे संटर्डे कभी जा कि कुछ सेवा करते हो या वाकि पुजारी से पूछते हो मुझे कुछ सेवा बतला दो सेवा करने आया हूँ कोई नहीं पूछता दो चार आज में उचोड़के कोई नहीं पूछता कि मैं सेवा करने आया हूँ क्या सेवा करो मुझे सेवा का उसर दो मैं तन से सेवा करना चाहता हूँ धन से सेवा करना चाहता हूँ मैं कुछ धन लाया हूँ कहां रखूए इस चैक को नहीं कि कहते कुछ हैं करते कुछ हैं इसको कहते हिपोक्राइसी आडंब पाखंड तो समाज में यह पाखंड फैलेगा तो फिर सत्त का प्रभाव दुर हो जाएगा सत्त कैसे फिर आपके सामने आए सत्त क्या है जब सत्त का गला काटने वाले खड़े सत्त को छीनने वाले खड़े हैं, लूटने वाले खड़े हैं, जला देने वाले खड़े हैं, सत्त को जहर पिला देने वाले खड़े हैं, तो सत्त कैसे आपके सामने आए, सत्त भी जगे छोड़ जाती है, सत्त चली जाती है, क्योंकि आप आनी नहीं देते हैं, सत्त का स्वागत नहीं है, बात तो ऐसे है कि जूटेगा मुझ काला और सत्त का बोलवाला लिनी इस वर्तमान समय में तो उल्टा हो रहा है या तो सत्त का मुझ काला करने वाले अधिक खड़े हुए सत्त का तो मुझ काला नहीं होता बेशक्त सत्त मेव जयते, सत्त की तो विजय होती है उसको परदा उठा कर देखेंगे तो सत्त सदेव बिजय ही है कुछ देर के लिए आप भ्रमित हो जाते हैं कि हम जूटों की बिजय होगी हम ब्रश्टाचारियों की बिजय होगी हम रिश्वत खोरियों की बिजय है हम अगोरी काम करने वालों की फत्य होगी सत्त की ही जय होती है असत्त की नहीं लेकिन उल्टा हो रहा है कि सत्त का मूँ कालार और जूट का बोलवाला जूट का बोलवाला बढ़ता जा रहा है तो जहां जूट का बोलवाला बढ़ेगा वहां सत्त विचारा कैसे आपके सामने आए जूट के मंदिर में सत्त नहीं जाता सत्त तो सत्ता के इर्दे में ही उतरता है परमात्मा सत्त के इर्दे में सच्चे के साती भगवान है जूटे के नहीं जूटे के साती हैवान है तो हैवानों की बाढ़ आ जाएगी देरे देरे कृष्ण भगवान जैसे गीता हम बोलते हैं कि कभी-कभी ये सतोगुण तमोगुण और रजोगुण को दवा के ऊपर रहता है तो ये प्रत्वी जो है स्वर्ग के तरह रहने लगती है स्वर्ग जैसे यहां पर लोग रहते हैं, स्वर्ग जैसे कारिये होते हैं, आनंद होते हैं, खुशिया मनाते हैं, नासते हैं, गाते हैं कभी-कभी सतोगुण नीचे आ जाता है और रजोगुण उपर चला जाता है तो रजोगुण तमोगुण और सतोगुण को दोनों को दबा देता है तो यहां पर जो है रजोगुण प्रफल है तो भूग विलाश वड़ते हैं सारी दुनिया में कभी-कभी ऐसा भी समय आता है कि तमोगुण तो उपर आ जाता है और सतोगुण रजोगुण दब जाते हैं तो तमोगुण जब मलाई की तरह आ जागा उपर तो वहां सब कुछ आएगा ब्रश्टाचारी आएगी बेहिमानी आएगी रिश्वत खोरी आएगी व्यविचार आएगे ढकेद पैदा होंगे चोर पैदा होंगे अन्याई पैदा होंगे यह सब तमोगुण में पैदा होते हैं फिर कत्र कहाने फैलेंगे दुनिया में मदिराले फैलेंगे दुनिया में मंदिर मस्जिद खाली पड़े रहेंगे और मंदिर मस्जिदों के नाम पर और चर्चों के नाम पर एक लड़ने वाली संप्रदाय खड़ी होगी एक दूसरे से कि हम कृष्चन हैं, तुम हिंदु हो, हम बुद्धिष्ट हैं, तुम मुस्लिम हो यह लड़ने वाली संप्रदाय पैदाओंगी, धर्म पैदा नहीं होगा यह मारकाट मचाने वाली सो काल्ड संप्रदाय पैदाओंगी, जो तमोगुण उपर आएगा, तो सारा उलिया चेंज हो जागा दर्ती पर, धर्ती पर फिर कल्जूगी आएगा, सत्यूग कैसे आएगा? कि लूज करो 10 मिन्टा विच, तो मैं अपना 12 पाउंड वेट लूज कीता है, पार कोटा अल लेही, स्ट्रस दूर करन लेही तो अपड़ी एनर्जी ने,